आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चिकन दो प्याज़ा रेस्टोरेंट स्टाइल। बहुत ही आसानी से घर पर बनेगा और टेस्ट होगा बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा। तो welcome है आपका samad's Kitchen में। यहाँ पे मैंने लिया हुआ है आधा किलो चिकन और इसमें डाला है एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच नमक, थोड़ी लाल मिर्च और इन सब चीज़ों को मिला करके अच्छी तरह से हम रख देंगे करीब आधा घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए। चाहे तो फ्रिज में रख दें या फिर अगर ज़्यादा गर्मी नहीं है तो बाहर भी रख सकते हैं। फिर चिकन मैरिनेट हो गया है। अब मैंने कढ़ाई चढ़ाई है। कढ़ाई में दो चम्मच बड़े तेल लिया है और तेल को गर्म होते ही उसमें डालिए चार छोटी इलायची और दो तेज़ पत्ते। इनको थोड़ा सा गर्म होने देंगे, तलने देंगे और उसके बाद डाल देंगे दो बारीक कटी हुई प्याज। ऑमलेट कट प्याज है ये और मीडियम साइज़ की प्याज थी जिसको मैंने काट लिया था। इनको थोड़ा सा गोल्डन होने तक हम लोग फ्राई करेंगे। तो प्याज यहाँ पे हल्की गोल्डन हो चुकी है। अब इसमें पिसा हुआ अदरक लहसुन डाल देंगे और इसको भूनेंगे। तो अदरक लहसुन को करीब दो से तीन मिनट तक भून लेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे। और इसके बाद इसमें डाल देंगे थोड़ा नमक। ध्यान रखें कि नमक हमने पहले भी डाला है। पिसे हुए दो टमाटर, यानी कि आधा कप टमाटर का पेस्ट हुआ जो, तो मीडियम साइज़ के टमाटर थे और टमाटरों को अच्छी तरह से हम पकाएंगे। तो करीब छः से सात मिनट का टाइम लगेगा। अब टमाटर यहाँ पे पक रहे हैं और हम यहाँ पर अपना Curd Mix तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कप दही लिया है, उसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और आधा चम्मच इसमें डाला है Garam Masala. इन सबको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये मसाला दही के साथ मिक्स हो गया है और यहाँ पर अब हमारा टमाटर भी प्याज के साथ अच्छी तरह से पक चुका है और तेल भी ऊपर आ गया है। अब आंच को धीमी करेंगे और इसमें ये दही मिक्स डालेंगे। तो तेज़ आंच पर नहीं डालना है, नहीं तो दही फट जाता है। और थोड़ा सा पानी डाल के कटोरे को धो लेंगे और इसको धीमी आंच पर जब तक मिलाएंगे जब तक कि हमारा Curd और प्याज टमाटर अच्छी तरह से मिक्स ना हो जाए। और अब इस मसाले को मीडियम फ्लेम पर हम पकाएंगे करीब पाँच मिनट तक। तो यहाँ पर मसाला अच्छी तरह से पक रहा है, देख रहे हैं, बीच-बीच में चलाते रहेंगे। और अब मैरिनेट किया हुआ चिकन डाल देंगे, सारे पीसेस को डाल देंगे और यहाँ पर इसको मिला देते हैं। बहुत ही टेस्टी चिकन बनेगा आपका। ये चिकन दो प्याज़ा जो हम बना रहे हैं बहुत ही बढ़िया बनता है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल का बनेगा। तो ज़रूर ट्राई करिएगा। अब इसको ढक करके रख देंगे जब तक कि चिकन हमारा गल ना जाए। तो 25 मिनट का टाइम देते हैं और धीमी आंच पर इसको पकाएंगे। तो करीब 25 मिनट हो चुके हैं, चिकन अच्छी तरह से गल गया है। और ये प्याज को इस तरह से बड़े चौकोर टुकड़ों में काट करके उसकी पंखुड़ियाँ खोल ली थी। उसी तरह से टमाटर भी काटा है चौकोर बड़े टुकड़ों में और जिसका बीजे निकाल दिए थे। और हरी मिर्च हैं, इनके भी सीड्स निकाल दिए। आप चाहें तो रख भी सकते हैं अगर ज़्यादा स्पाइसी पसंद है। इन सब चीज़ों को मिलाएं, दो मिनट तक पकाएं और चिकन हमारा अच्छी तरह से गल चुका है। बस अब प्याज और टमाटर को हमें ज़्यादा नहीं गलाना है। गैस बंद करें और यहाँ पर डाल दें धनिया कटी हुई और इसको मिला दें।
तो ये थी हमारी super easy super delicious chicken do pyaza restaurant style. बहुत ही लाजवाब बना है, ज़रूर ट्राई करिएगा। अब चलिए इसको सर्व करते हैं। तो आप इसको रोटी के साथ या फिर लच्छे पराठे के साथ या पराठे अपनी चॉइस की किसी भी ब्रेड के साथ आप इसको खा सकते हैं। चावल के साथ भी इसकी बढ़िया करी लगती है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और शेयर करिए अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। Thank you.